राश्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत द्वारा प्रस्तु थे ध्वने कारिक्रमों की शंखला आओ मिलकर सीखें आओ मिलकर गाएं कि इस शंखला में आओ मिलकर गाएं परियोजना में सम्मिलित गीतों को सिखाने के लिए ध्वनी कारिक्रमों के रूप में शिक्षकों हेतु सहायक सामग्री तैयार की गई है विद्यार्थी स्वयम भी स्वतंत्र रूप से इन ध्वनी कारिक्रमों के द्वारा गीतों को सीखने का अभ्यास कर सकते हैं आउ मिलकर गाएं परियोजना में विभिन भाषाओं के गीत सम्मिलित किये गए हैं इस परियोजना का उद्देश ऐसी परिस्थितियों का दोहन करना है जो बच्चों को उन अनुभूतियों का अनुभव कराने में सहायक हों जो प्राकृतिक वातावरण लोगों के रहन सेहन तथा भाषाओं में विस्तृत भिन्नता होने के बावजूद भावात्मक एक ताके सूत्रों की सरहना करने जैसे मुल्यों को अरजित कर सकें बच्चों में सामोहिक गायन द्वारा देशभक्ति सहन शीलिता और सांस्कृतिक धरोहर का सम्मान और प्रशंसा आदी जैसे मुल्य भी आत्मसाद किये जा सकते हैं सही गायन के लिए जरूरी है गायन को सीखना इन गीतों को सिखाने के लिए NCERT ने देश भर में प्रशिक्षण शीविर आयोजित किये हैं इस दौरान यह अनुभव किया गया कि यदि प्रशिक्षण हे तू सहायक सामग्री के रूप में द्वनी कारिक्रम भी उपलब्ध हो तो अभ्यास और अधिक सार्थक बन सकते हैं इसी क्रम में गीत के शब्दों के उच्चारण से परिचित होना उच्चारण अभ्यास करना गीत का भावार्थ जानना गीत की धुन का ज्यान होना तथा गीत की धुन को बच्चों के साथ लय और गती में गाकर सीखने और सिखाने का प्रयास इन कारिक्रमों में किया गया अब प्रस्तुत है गीत एक बाग दे फुल असीहां पंजाबी भाशा में लिखित इस गीत के रचनाकार है सुर्जीत रामपुरी सबसे पहले सुनते हैं उच्चारण बोध हे तू गीत का पाठ एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे कौन असादी खुश्बू खोवे हनेरे कौन पसारे चल चल करदे वगदे नाले दर्यावादे असी उचाले दोस्तियां ते कंडियां अंदर रहंदे हां मिल सारे कदम मिला के तुर दे जाईए कदम कदम ते जोत जगाईए जित्थे कदम असीहां रख दे मिट जान दे अंधियारे चोल असादी गीत छुपेने प्यारा दे संगीत छुपेने मित्तर तादे मीत असीहां नफरत नूं अंगारे यदि गीत का भावार्त ग्यात हो तो गायन में भावना का समावेश सरल हो जाता है अब प्रस्तुत है गीत और गीत का भावार्त एक बाग दे फुल असीहां एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे कौन असादी खुश बूखो विहनेर कौन पसारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे हम एक बाग के फुल हैं एक आसमान के तारे हैं हमारी खुश्बू कौन छीन सकता है कौन अंधिरा पहला सकता है चल चल कर दे वग दे नाले दर्यावा दे असी उचाले दोस्तिया ते कंडिया अंदर रहन दे हां मिल सारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे छूटी नदिया चल चल करती हुई बहती हैं और बड़ी नदिया लहरों की साथ उचलती हैं परस पर मित्रता के तटों में रहते हुए हम सब एक हैं कदम मिला के टुर दे जाए कदम कदम ते जोत जगाए जित्थे कदम असीहां रख दे मिट जान दे अंधियारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे कदम मिला कर चलते हैं और हर कदम पर जूती जलाते हैं जहां भी हम कदम रखते हैं वहीं अंधियरा मिट जाता है चोल असादी गीत छुपेने प्यारा दे संगीत छुपेने मित्तर ता दे मीत असीहां न फरत नू अंगारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे कौन असादी खुश भूखोवे हनेर कौन पसारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे हमारे आचल में गीत छिपे हैं हम दोस्तों के दोस्त हैं और नफरत के लिए अगनी के समान हैं गायन में अधिकार के लिए अभिव्यक्ति में प्रभाहा जरूरी है और इस प्रभा के लिए आवश्यक है गीत के शब्दों गीत की पंक्तियों का मौखिक अभ्यास करना मौखिक अभ्यास का एक प्रारूप इस प्रकार है एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे कौन असादी खुश्बू खोवे हनेरे कौन पसारे छल छल कर दे वग दे नाले दर्यावा दे असी उचाले दोस्तियां ते कंडियां अंदर रहन दे हां मिल सारे कदम मिला के तुर दे जाईए कदम कदम ते जोत जगाईए जित्थे कदम असीहां रख दे मिट जान दे अंधियारे जित्थे कदम असीहां रख दे मिट जान दे अंधियारे चोल असादी गीत छुपेने प्यारा दे संगीत छुपेने चोल असांदी गीत छुपेने मित्तर तादे मीत असीहां नफरत नू अंगारे मौकिक अभ्यास को बार बार तब तक किया जा सकता है जब तक गीत को ठीक तरे से बोलना सीख न जाएं इसके बाद गीत की धुन का अभ्यास शुरू कर सकते हैं एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे कौन असादी खुश बूखोवे हनेरे कौन पसारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे छल छल कर दे वग दे नाले दरिया वादे असी उचाले छल छल कर दे वग दे नाले दरिया वादे असी उचाले छल छल कर दे वग दे नाले दरिया वादे असी उचाले दोस्तिया ते कंडिया अंदर रहने हां मिल सारे एक बाग दे फुल असीहां एक अरश दे तारे कदम मिला के टुर दे जाए कदम कदम ते जोत जगाए कदम मिला के टुर दे जाए कदम कदम ते जोत जगाए कदम मिला के टुर दे जाएए, कदम कदम ते जोत जगाएए कदम मिला के टुर दे जाएए, कदम कदम ते जोत जगाएए जित्थे कदम असी हां रख दे, मिट जाने अंधियारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे चोल असादी गीत छुपेने, प्यारा दे संगीत छुपेने चोल असादी गीत छुपेने, प्यारा दे संगीत छुपेने चोल असादी गीत छुपेने, प्यारा दे संगीत छुपेने मित तरता दे मीत असी हां मित तरता दे मीत असी हां नफरत नू अंगारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे कौन असादी खुश बूखोवे हनेरे, कौन पसारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे इस धुन का अभ्यास बार बार तब तक किया जा सकता है जब तक धुन ठीक तरे से सीखना ले इसके बाद गीत को सामुहिक गाइन के रूप में गाने का अभ्यास किया जा सकता है एक बाग दे बाग दे तक किया जा सकता है एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे कौन असादी खुश्बू खोवे हनेरे कौन पसारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे चल चल करते बगते नाले दरिया बादे असी उछाले दोस्तिया ते कंडिया अंतर रहते हां मिल सारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे कदम मिला के तुर दे जाईए कदम कदम ते जोत जगाईए जित्थे कदम असी हां रख दे मिट जान दे अंधियारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे एक अरश दे तारे चोल असादी गीत छुपे ने मियारा दे संगीत छुपे ने मिट तरता दे मीत असी हां नफरत नू अंगारे एक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे कौन असादी खुश बूखोवे हनेरे कौन पसारे इक बाग दे फुल असी हां एक अरश दे तारे इस प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान बच्चों के सामर्थे को ध्यान में रखते हुए और गीत की लय और गती को प्रारंभ में धीमा रखने की दशा में ये जरूरी है के बच्चों को गीत की वास्तविक लय और गती से परिचित कराया जाए इसलिए अंत में गीत की वास्तविक लय और गती की जानकारी देने के लिए यह गीत सुने और कारिक्रम सुन रहे शोता ले और गती के अभ्यास के लिए इस गीत के साथ साथ गा सकते हैं इक पाद दे कुल असीहा इक पाद दे कुल असीहा इक परश दे कारे कौन असादी कुश भूखो में हनेरे कौन पसारे एक पाद दे कुल असीहा इक परश दे कारे चल चल कर दे बग दे नाले कर्या मा दे असी उचाले चल चल कर दे बग दे नाले कर्या मा दे असी उचाले दोस्तिया दे कंडिया अंदर रहते हां मिल सारे एक पाद दे कुल असीहा इक पाद दे कुल असीहा इक परश दे कारे इक परश दे कारे के कारे असीहाँ चल कर दे लु सार शु मुसक्रास से साम्थिक। सभात दा दे असीइवक दै कंडिया है इक पाद दे कुल हसीहाँ एक पाग ते कुल खसीहां इक खरश देतारे चुल असांधी गीत चुपे ने चारादे संधीत चुपे ने इक पाग ते कुल खसीहां इक खरश देतारे इक पाग ते कुल खसीहां इक परश देतारे एक खरश देतारे कौन असांधी खुश भूखो वे हनेरे कौन पसारे एक पाग ते कुल खसीहां इक खरश देतारे इक खरश देतारे इक पाग ते कुल खसीहां इक पाग ते कुल खसी देश की अन्य भाशा में गायन को गौरव के रूप में लेते हैं और गीत की धुन को अनायास गुन गुनाने के प्रती आकर्शित होते हैं इन कौशलों के विकास का अर्थ है परस पर समरस्ता की भावना का विकास होना और यही इस परियोजना का मूल मंत्र भी है आओ मिलकर सीखें आओ मिलकर गाएं अभियाव सुन रहे थे ध्वनी कारिक्रमों की शंखला के अंतर गती है कारिक्रम परियोजना परिकल्पना एवं समन्वय प्रोफेसर दल्जीत गुपता संगीत गायन एवं शिक्षन अभ्याज रीटा बोकिल गीत ध्वन्यंकन सुरेंद्र गांधी, कारिक्रम ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावु दयाल चत्रवेदी, कारिक्रम नर्मान रमेश रानी शर्मा, निवेधन कत्थे और कारिक्रम नर्देशन प्रभु दयाल खट्टर झाल झाल